तो फाइनली Xiaomi की तरफ से official global and Indian users के लिए अपडेट प्लान रोल आउट हो चुका है। ग्लोबल यूजर्स के लिए अब तक के सबसे बेस्ट प्लान है, बट इंडियन यूजर्स के लिए सबसे बेकार अपडेट प्लान है। क्यों, ये जानने के लिए आपको वीडियो एंड तक देखना होगा। ये भी बताऊं कि miui 14 update के साथ क्या क्या फीचर्स मिलने वाला है, कौन कौन से फीचर्स मिसिंग रहेगा। जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना कि कुछ फीचर्स ऐसे हैं जो चाइनीज में रोल आउट किया गया है but Indian and global users को बिल्कुल भी नहीं मिलेगा। हर एक चीज जानेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल के सपोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा। सबसे पहले हम लोग ग्लोबल यूजर्स के अपडेट प्लान को देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्वार्टर वन ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च। सबसे पहला अपडेट Xiaomi 12 सीरीज को मिलेगा, फिर Xiaomi 11 सीरीज, फिर Mi 11 सीरीज, फिर Redmi Note 11 series and end में Redmi Note 10 सीरीज को मिलेगा। तो अपडेट शेड्यूल ग्लोबल यूजर्स के लिए परफेक्ट है एंड बाद बाकी जो भी डिवाइस रहेगा ग्लोबल यूजर्स वाला उसका भी एक अलग से लिस्ट आएगा। बट अब नजर डालते हैं इंडियन यूजर्स वाले लिस्ट में, जो कि अब तक का सबसे बेकार अपडेट प्लान है। सबसे पहले क्वार्टर वन यानी कि जनवरी, फरवरी, मार्च, ये अपडेट प्लान बेस्ट है। जैसे कि सबसे पहला अपडेट मिलेगा Xiaomi 12, Xiaomi 13, Redmi Note 12 Pro 5G, Redmi Note 12 Pro Plus 5G, Mi 11 series, Redmi 11 Prime, Redmi K50i, Xiaomi 11 Lite NE 5G। ये शेड्यूल परफेक्ट है एंड इन सभी डिवाइस यूजर्स को miui 14 का अपडेट मार्च के एंड तक मिल जाएगा। हालांकि इसमें से कुछ डिवाइस को miui 14 का अपडेट मिल चुका है, जैसे कि Redmi 12 सीरीज के फोन है। और उसके बाद दो लिस्ट और है, क्वार्टर टू एंड क्वार्टर थ्री वाला। दोनों ही लिस्ट में काफी ज्यादा गड़बड़ी देखने को मिला है, यहाँ तक कि स्पेलिंग में भी मिस्टेक हो चुका है। सबसे पहले बात कर लेते हैं क्वार्टर टू यानी कि थ्री मंथ्स के अंदर आपको Xiaomi 11, Xiaomi 11i hyper charger, Redmi Note 10, Redmi Pad, Redmi Pad 5, Redmi Note 11 Pro, Redmi Note 11 Pro Max, ये दो डिवाइस अब तक रिलीज नहीं हुआ है, लिस्ट पे गड़बड़ हो चुका है। उसके बाद Mi 10, Mi 10i, Redmi 9 Power और Redmi Note 10s। जी हाँ, Redmi Note 10s को अप्रैल, मई, जून इन तीन महीने के अंदर miui 14 का अपडेट मिल जाएगा। उसके बाद Redmi Note 10 5G and Redmi Note 10T 5G। तो इंडिया में Redmi Note 10T तो लॉन्च हो चुका है, but Redmi Note 10 5G अब तक लॉन्च नहीं हुआ, तो ये भी एक फॉल्ट है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं Redmi Note 11 Pro और Redmi Note 11 Pro Max, ये जो दो डिवाइस है एक्चुअली में Redmi Note 10 सीरीज का ही मॉडल है। एक है Redmi Note 10 Pro, दूसरा है Note 10 Pro Max। लिस्ट में यहाँ पे गड़बड़ी हो चुका है, इसका भी मैं प्रूफ आपको दिखा देता हूँ। प्रूफ के तौर पे आप यहाँ पे देख सकते हैं Xiaomi के ऑफिशियली डिस्कॉर्ड सर्वर है, जहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया है कि Redmi Note 11 Pro Max is actually Redmi Note 10 Pro Max। तो लिस्ट में काफी ज्यादा गड़बड़ी हो चुका है। और अब बात करते हैं क्वार्टर थ्री यानी कि जुलाई, अगस्त, सितंबर, इन तीन महीने के अंदर miui 14 का अपडेट Redmi Note 12 5G को मिलेगा, जो कि हाल ही में रिलीज हुआ है। उसके बाद Redmi 10 Prime 2022 edition, Redmi Note 10 Prime, Mi 10T, Mi 10T Pro, Redmi 10, Redmi Note 11, Redmi Note 11s, Redmi Note 11 Pro 5G, Redmi Note 11T 5G। यहाँ पे जो Redmi Note 11 Pro 5G है, Redmi Note 11 Pro Plus 5G है। तो इस लिस्ट में काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ी हुआ है स्पेलिंग में एंड मेरे हिसाब से क्वार्टर थ्री वाला को क्वार्टर टू में अपडेट मिलना चाहिए था, क्योंकि 11 सीरीज और 12 सीरीज के कुछ ऐसे डिवाइसेस है जो हाल ही में रिलीज हुआ है, जबकि Redmi 9 Power, Redmi Note 10 series ये ट्वेंटी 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 में रिलीज किया गया था, बट इन सब डिवाइस को सबसे पहले अपडेट मिल रहा है। तो इस बार Xiaomi ने इस तरह का अपडेट शेड्यूल क्यों निकाला है, Xiaomi ने ये चीज क्लियर नहीं किया है। और फीचर्स के मामले में भी बहुत कम ही फीचर्स मिलेगा। आप लोग बहुत ज्यादा एक्सपेक्ट कर रहे थे कि miui 14 China में जैसे लॉन्च किया गया था और सुपर आइकन सुपर विडेज का सपोर्ट मिला था, बट ऐसा कुछ नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आइकन वगैरह बिग एंड बोल्ड देखने को मिलेगा, बट miui 14 वाला super icon and super widget नहीं मिलने वाला। हाँ, कुछ फीचर्स ऐसे भी है जो अच्छा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक फीचर्स यहाँ पे मेंशन किया गया है जो कि गैलरी में मिलने वाला है। जैसे कोई भी आप इमेज वगैरह निकालते हैं वहाँ पे कुछ टेक्स्ट है एंड उस टेक्स्ट को अगर आपको कॉपी करना है तो आप इजीली कर सकते हैं। और 10 प्लस सिस्टम एप्लीकेशन में प्राइवेसी प्रोटेक्शन मिलेगा। स्टोरेज को थोड़ा सा ऑप्टिमाइज किया गया है, मीन रीड एंड राइट का स्पीड काफी बढ़िया मिलने वाला है। सेफ्टी का भी ध्यान रखा गया है और आप जितने भी एप्लीकेशन सबसे ज्यादा यूज करते हैं वो ऑटोमेटिकली फेवरेट सेक्शन में चला जाएगा। तो ये बढ़िया फीचर्स लगा मुझे। और कनेक्टिविटी में थोड़ी सी इंप्रूवमेंट हो चुका है, जैसे कि आपको अपने फ़ोन को डायरेक्टली अपने पीसी लैपटॉप के साथ कनेक्ट करना है तो आप इजीली कनेक्ट कर सकते हैं। जो भी फाइल्स फोटोज वीडियोज है उसे आप बहुत ही फास्ट ट्रांसफर कर सकते हैं। तो Xiaomi की तरफ से इंडियन एंड ग्लोबल यूजर्स को miui 14 update में ज़्यादा कुछ लेटेस्ट फीचर्स देखने को नहीं मिल रहा है। और मेरे तरफ से इंडियन यूजर्स के लिए अब तक का यह सबसे बेकार अपडेट प्लान है। तो उम्मीद है कि इस लिस्ट को लेके जो भी डाउट था मैंने इस वीडियो में आपको क्लियर कर दिया है। आज के लिए बस इतना ही। आगे और भी इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। पर्सनली कोई हेल्प चाहिए तो Telegram group को ज्वाइन कीजिए एंड इंस्टा में फॉलो जरूर कर लीजिएगा। Thank you.